दीपिका बादुकोड सिद्धान चुतुरवेदी और अनन्या पांधे की फिल्म गहराईया काफी धूमधाम से अमेजन प्राइम वीडियो पर रिलीज हो गई है फिल्म को अपने तरी कंगनर रणोंत ने पुरी तरह लरतारते हुए इंस्टाग्राम स्टोरीज पर अपना गुसा जाईर किया है उन्होंने मनोच कुमार के हिमाले की गोद में के गीत चांसी महभूवा के साथ अपने विचार पोस्ट करते हुए कहा मैं भी इसी पीडी की हूँ लेकिन मैं इस तरह के रोमांस को समझती हूँ नई पीडी ने जबाने शेहरी फिल्मों के नाम पर कचरा मत बेचो प्लीस बुरी फिल्में बुरी ही है कोई भी स्किन शो या पोनोग्राफी से बचानी सकती ये एक बुन्यादी तर्थ है कोई गहराईया वाली बात नहीं है साथ इंडिस्टी की सूपर हेट एक्टरस रश्मिका मंदाना किसी पहचान की मौताज नहीं है और उने कई फिल्मों में काम किया है लेकिन फिल्म पुस्पा दर्राइज ने उनकी पॉपलरिटी को चारचान लगा दिये हैं इस फिल्म में रश्मिका मंदाना ने श्रीवल्ली का किरदार निबाया था बता दें कि एक समय ऐसा भी था जब रश्मिका मंदाना फिल्मी दुनिया से दूरी बनाना चाहती थी और अपने पिता के बिजनस के साथ जुड़ना चाहती थी इस बात का खुला साथ खुद रश्मिका ने अपने एक इंटर्वियू में किया है हाली में रिलीज हुई साथ अबनेता रवी तेजा की फिल्म खिलाडी अपनी रिलीज के साथी विबादों में आ गई है फिल्म के नाम को लेकर बॉलिवूड निर्देशक रतन जैन ने दिली हाई कोड में रवी तेजा की फिल्म के मेकर्स पर केस दर्स कराया है दरसल बॉलिवूड अबनेता अक्षे कुमार की साल 1992 में आई फिल्म का नाम भी खिलाडी था जिसे रतन जैन ने निर्देशित किया था ऐसे में रवी तेजा की इस फिल्म के मेकर्स पर या रोप लगा है कि उन्होंने फिल्म के टैटल के लिए अनुवती नहीं ली है एक इंटर्व्यू में रतन जैन ने कहा है कि हमारे पास खिलाडी नाम का ट्रेडमार रजिस्ट्रेशन है बॉलीवूड अपने त्री भूमी पेंडेकर और अपने ता राजकुमार राव स्टारर फिल्म बधाई दो सिनमा घरों में रिलीज हो चुकी है अपने रिलीज के साथी ये फिल्म इन दिनों चर्चा में भी बनी हुई है दरसल फिल्म में लोगों को एक नई कहानी दिखाने की कुशिश की गई है इसी बीच अब इस फिल्म से जुड़ी एक और नई खबर सामने आई है राजकुमार राव और भूमी पेंड नेकर की फिल्म बधाई दो जल्दी सयुक्त अरब अमिरात यानी यूएई में रिलीज होने वाली है सेंसर सेटिफिकेट हासिल करने के बाद अब ये फिल्म यूएई में 21 वर्ष से ज्यादा के उमर के लोगों के लिए सिर्फ नाइट शो में दिखाई जाएगी बॉलिवूड अबनेत्री आलिया भट और अबनेतर रनवीर कपूर अपनी परसनल लाइफ के साथ प्रोफेशनल लाइफ को लेकर भी खासाच चर्चा में बने हुए हैं ये रियल लाइफ कपल रियल लाइफ में भी एक दूसरे के साथ दिखाई देने वाला है फिल्म ब्रमास को लेकर आलिया भट और रनवीर कपूर दोनों ही काफी दिनों से सुर्क्यों में हैं अब ब्रमास के सेट से आलिया भट और रनवीर की एक नई तस्वीर सामने आई है तस्वीर में रणवीर यानी ब्रह्मास का शिवा आलिया यानी इशा की आखों में टक्टकी लगाए नजर आ रहा है फैंस को ये तस्वीर पेहद पसंद आ रही है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें